आज हम आपके सामने जो टॉपिक लेके आए हैं, अगला रिवीजन जो आर ओ आर ओ का है, उसका आज फोर्थ क्लास है आपका, B P S C, R O R A, U K P S C, इन सब का है। और उसका हम लोग आज एक अलग से ऐसी संस्था और उनका आंदोलन देखेंगे जो कि हम आ, कम किताबों में, बहुत ही कम यूट्यूब में चैनल पे पाते हैं। उन सारी चीज़ों को आज हम डिटेल वाइज समझेंगे और प्री के मद्देनज़र फैक्चुअल क्वेश्चन को देखेंगे। नमस्कार, मैं संतोष कुमार झा हूं और आप asgard education ग्रुप के यूट्यूब चैनल पर हैं। इसके अलावा मैं सबसे पहले उन छात्र छात्राओं को आ, एक बात कहना चाहता हूं जिनका पेपर कल टेट का था 28 नवंबर को, और उनका पेपर लीक हो गया है, पर्चा लीक हो गई है उनकी। लेकिन वो निराश न हो, ये सब आपके संघर्ष का एक हिस्सा है। और आप जो प्रतियोगी परीक्षाओं में आज इतना मेहनत कर रहे हैं, बहुत तकलीफ़ हुई होगी, मैं समझ सकता हूँ। आपने बहुत ज़बरदस्त मेहनत किया और मेहनत करने के बाद अगले दिन आपको ये पता चला कि पेपर लीक हो गया है। तो इसके लिए आप इस तरह की चीज़ें ना समझें कि भविष्य में आपके लिए रास्ते कम हो गए हैं, भविष्य में आपको खूबसूरत मंजिल मिलेगी। इसलिए आप उसी प्रयास के साथ, उसी जोश के साथ लगे रहिए और जल्द ही उसका पेपर होगा। जैसा कि मुख्यमंत्री जी का आदेश हुआ है कि एक महीने में कराया जाएगा, वो सब प्रोसेस है। ये सब चीज़ों से ज़्यादा उम्मीद नहीं रखना चाहिए, अपना कार्य करना चाहिए, अपना कर्तव्य करना चाहिए, आपको जीवन में सफलता अवश्य मिलेगी। कहीं ना कहीं आपकी कुर्सी रखी हुई है और आप सफल जरूर होंगे। इस उत्साह के साथ आइए स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है कल के जो एच आर ए आपने पढ़ा था उससे आगे के आंदोलन, क्रांतिकारी आंदोलनों को देखना है। bpsc और ukpsac में आर ओ आर ओ का तो ये बेस्ट टॉपिक है, उनके ये पसंदीदा टॉपिक में है आयोग के, इसलिए इन चीज़ों को आप फैक्चुअल बनाइए और क्विक रिवीजन के थ्रू हम इसको देखेंगे। अगर किसी को हमारी बात करने की जो स्पीड है वो धीरे लगती हो तो वीडियो में प्ले स्पीड दिया होता है, उसको आप चाहें तो फास्ट कर सकते हैं। मैं क्विक इसलिए आपको पढ़ाता हूँ, अगर और क्विक आपको पढ़ना है तो आप कर सकते हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे, इधर मैंने लिखा है हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसमें एच आर ए जो पहले था उसी में एच एस आर ए हो गया है। ये कैसे हुआ है ये आपको समझना है। एक आपको मैंने कल के क्लास में बताया था कि 1924 में आपके हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी, जिसमें कि कुछ ऐसे कार्य किए गए। उस कार्य के बाद एक तरह से देखा जाए तो इसका भी संगठन बना है। वो कैसे बना है उसका लॉजिक हम समझ लेते हैं। इसमें मैंने लिखा है यहाँ पे काकोरी कांड, इसको आप पहले समझ लीजिए तो आपको वो कैसे बना है वो आपको समझ में आ जाएगा। ये जो है ये सहारनपुर और लखनऊ वाली लाइन थी जो कि आठ डाउन नाम से मालगाड़ी थी, उसको लूटा गया था। और इसमें लूटने वालों में लगभग सभी जो उस समय के नौजवान क्रांतिकारी नेता थे वो सभी थे, और 29 क्रांतिकारी जो प्रमुख नेता थे उनको काकोरी कांड में गिरफ्तार किया गया था। काकोरी कांड 17 लोगों को लंबी सजा मिली थी और 4 लोगों को आजीवन कारावास मिला था। राम प्रसाद बिस्मिल जिसमें थे, अशफाक उल्ला खां, रोशन लाल और राजेंद्र लोहरी, ये चार नाम आपको मुख्यतः याद करना है जो काकोरी कांड में फांसी की सज़ा इनको हुई थी और इनके अलावा जो थे उनको आजीवन कारावास और लंबी सज़ा मिली थी। इसके बाद एक तरह से देखा जाए तो क्रांतिकारी आंदोलन में शिथिलता पड़ने लगी थी। लगभग हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन जो थी, जो 1924 में बनी थी, उसका लगभग कार्य करने का तरीका और बहुत ही क्रांतिकारी आंदोलन में उसने भाग नहीं लिया था, एक तरह से वो शिथिल हो गया था। उसके बाद ये जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन है, जिसमें एच एस आर ए जो आप पढ़ रहे हैं, ये बाद में इसको संगठित किया गया है 10 SEPTEMBER 1928 को। 10 SEPTEMBER 1928 को दिल्ली के फिरोज शाह कोटला पर इसका एक आह्वान किया गया, जिसमें संस्थापक चंद्रशेखर आज़ाद थे और चंद्रशेखर आज़ाद ने इस उसी हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन जो एच आर ए था उसी को बदल के हिंदुस्तान सोशलिस्ट सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन बनाया था। इसमें सबकी राय ली गई थी, सबकी राय से इसको बनाया गया था। इस पूरे संस्था का सबसे बेस्ट पॉइंट यही था जो आपको देखने में मिलेगा कि जो इसके प्रमुख नेता थे उन सभी का जो निर्णय होता था उसकी विशेषता यही होती थी कि बहुमत से इनका निर्णय होता था, एक मत बहुमत होता था, उस पर इनका निर्णय होता था। प्रमुख नेताओं में ये जो शुरू के मैंने लिखे हैं जयदेव कपूर तक, ये यूपी से थे, विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा और जय जयदेव कपूर, और उसके अलावा पंजाब से भगत सिंह, भगवती चरण वोहरा और सुखदेव थे। इन लोगों के द्वारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन को स्टार्ट किया गया और प्रमुख तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही प्रभावशील तरीके से इनके क्रांतिकारी आंदोलन में तेजी आई। इसी के बाद आप देखते हैं सबसे पहला काम इनका था। इसके पहले अगर आपको समझना है तो ये समझ लें, 1924 के बाद 1928 में एच एस आर ए बना और नौजवान सभा जो थी, जो इसमें भगत सिंह जुड़ रहे हैं, वो भगत सिंह के बारे में आप जानें तो भगत सिंह नौजवान सभा 1926 में पंजाब में एक अपनी एक संस्था बनाई थी जिसमें वो संस्थापक थे और छबील दास और यशपाल उनके साथ संस्थापक में सदस्य थे। इन्होंने राजनीतिक उद्देश्य इनका यही था कि संपूर्ण भारत में किसान और मजदूर के लिए बहुत सारे काम करना, स्वतंत्र रूप से राज्य उनको बना कर देना, सभी युवाओं को राष्ट्रभक्ति जगाना, जितने भी युवा थे उन सब में राष्ट्र के प्रति प्रेम भाव भावना व्यक्त करना, उनको सिखाना, उनको कैसे राष्ट्रभक्ति करना उसके बारे में बताना। तीसरा, सांप्रदायिकता से दूर रहकर मजदूर और किसानों को संगठित करना, जो उस समय का सबसे बड़ा अंग्रेजों का एक फूट डालो राज करो की नीति थी, उससे बचाव करने की हमेशा भगत सिंह सिफारिश करते थे। इसलिए इन्होंने यहाँ पर मैंने लिखा है सांप्रदायिकता से बचकर अपने देश के लिए आगे आना, ये चीज़ें इनकी थी। 1926 में जब इनको ये पता चला, 1926-27 के आसपास पता चला, एक ऑफर मिला उनको एच आर ए या एच एस आर ए के साथ जुड़ने का, तो ये चंद्रशेखर आज़ाद से मिले और उसके बाद ये इस संस्था में हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिक एसोसिएशन में साथ आए। साथ आने के बाद इनके द्वारा सबसे तेजी से काम किया गया। प्रभावशील व्यक्ति थे, प्रभावशील क्रांतिकारी आंदोलनकारी एक ऐसे नेता थे जो आज भी हमें जब भी हम इनका नाम लेते हैं तो हमारे रोएं खड़े हो जाते हैं। इस तरह के नेताओं का होना हमारे देश में बहुत आवश्यक था आज़ादी के समय। ये मेरा मानना है, ये मेरा व्यक्तिगत मामला है, व्यक्तिगत मानना है। आप देख सकते हैं सैंडर्स की हत्या हुई, सबसे पहला काम एच एस आर ए के द्वारा, एच आर ए नहीं बोलेंगे, एच एस आर ए के द्वारा सबसे पहले सैंडर्स की हत्या की गई है। पहला क्रांतिकारी कार्य था एच एस आर ए का, जिसमें वहाँ के पंजाब के सहायक पुलिस अधीक्षक थे सैंडर्स, सैंडर्स की हत्या की गई। 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय की हत्या की गई थी, जिसमें सैंडर्स का हाथ था। और उसी दिन लाला लाजपत राय को गुरुजी बोला करते थे, भगत सिंह और ये लोग, इन लोगों के द्वारा उसी दिन ये प्रण किया गया था कि एक दिन इनकी हत्या कर दी जाएगी। तो सत्ताईस, तीस अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन का विरोध हुआ था। उसी के अवसर के बाद 27 दिसंबर 1928 को लाहौर रेलवे स्टेशन के आस, रेलवे स्टेशन पर भगत सिंह, आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु, ये तीन नाम आप याद रखिएगा, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु के द्वारा उसकी सैंडर्स की हत्या कर दी गई थी। उसके बाद दूसरा टॉपिक हम देखते हैं जिसमें सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली है, जिसमें बम कांड हुआ था 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को उस समय सेंट्रल, इसको हिंदी में दिल्ली के केंद्रीय असेंबली कहा जाता है, दिल्ली का केंद्रीय असेंबली में सबसे पहले अट्ठाईस, आठ अप्रैल, सॉरी, अट्ठ-, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को बम फेंका गया। उस समय जब साधारण विवाद विधेयक और सुरक्षा विधेयक, व्यापार विवाद, विवाद विधेयक और सुरक्षा विधेयक पर चर्चा हो रही थी, उस दौरान 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह के द्वारा दो लोगों के द्वारा दो बम फेंके गए थे और 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को, जिसमें किसी को भी हानि न हो इसका ख्याल रखा गया था। ये काम इसलिए किया गया था, सैंडर्स की हत्या जो हुई थी उसके बाद पूरी चर्चा हुई और एच एस आर ए ने दो व्यक्तियों को एक तरह से आप कह सकते हैं कि बलिदान देने का प्रयास किया था और दो व्यक्तियों के द्वारा इस क्रिया को कराना चाहते थे। उसका कारण क्या था, ये कांड करने की क्या जरूरत पड़ी, तो सैंडर्स की हत्या के बाद निर्दोष व्यक्तियों के ऊपर अत्याचार ब्रिटिश सरकार ने शुरू कर दिया था, जिसके कारण, अ, ये जो एच एस आर ए संस्था थी ये निर्दोष व्यक्तियों को बचाने में किसी प्रकार का उनका मदद भी नहीं कर पा रही थी और ब्रिटिश सरकार को भी मना नहीं पा रही थी। इनको पकड़ने के लिए सैंडर्स की हत्या के बाद भगत सिंह, आज़ाद, राजगुरु, इन सबको पकड़ने के लिए उनके द्वारा निंदनीय कार्य, ब्रिटिश सरकार के द्वारा निंदनीय कार्य और पुलिस के द्वारा दमनकारी नीति अपनाई गई थी, जिसके विरोध में उनको सुनाने के लिए सभा में सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक और व्यापार विवाद विधेयक पर जब चर्चा हो रहा था तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा दो बम फेंके गए थे और इस पर्चे बांटे गए थे। उस पर्चे में लिखा गया था, क्या लिखा था, बहरों को सुनाने के लिए बमों की आवश्यकता है, ये उस पर्चे पर लिखा था। और उस पर्चे पर ये लिख कर ये इतना ख्याल रखे थे कि किसी को इसका हानि न पहुंचे, इस बम से किसी को नुकसान न हो। उसके बाद गिरफ्तारी होती है भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त की, और इस पूरे कांड को लेकर लाहौर षड्यंत्र मुकदमा को भी मिक्स करके जो लाहौर में ये वाला मुकदमा लाहौर में जो हुआ था, ये काकोरी कांड के बाद लाहौर में जो ये सांडर्स की हत्या हुई है उसको भी लेकर एक साथ मुकदमा को कंबाइंड करके लाहौर षड्यंत्र मुकदमा उन्नीस सौ उनतीस को चलाया गया, जिसमें भूख हड़ताल पर जतिन दास बैठे थे। इसलिए ये बैठे थे जतिन दास की जो नॉर्मल या जो साधारण कैदी हैं उनसे हटकर राजनीतिक कैदी के रूप में इनको जाना जाए, इसलिए जतिन दास के द्वारा 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को चौंसठ दिनों का एक आमरण अनशन किया गया था, भूख हड़ताल किया गया था और चौंसठवें दिन उनका देहांत हो गया। जतिन दास को तीन लोगों को, उसमें भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 23 मार्च 1931 को फांसी हो गई थी। आप लोग से कभी क्रम पूछता है तो याद रखिए 23 मार्च 1931 के पहले भगत सिंह को जेल से छुड़ाने के प्रयास में चंद्रशेखर आज़ाद ने बहुत प्रयास किया, लेकिन उनकी सफलता उनको नहीं मिली। उसके बाद उस समय के जो वायसराय थे इरविन, उनके ऊपर भी इन्होंने बहुत सारे हमले कराए, ब-, ट्रेन उड़ाने की कोशिश की जिसमें 3 डब्बे उड़ गए, लेकिन फिर भी उनको बाल बाल बच गया इरविन। ये सारे प्रयास चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा कराया जा रहा था। इलाहाबाद में पार्क मर, पार्क में वो ऐसी यशपाल, जो आपने यहाँ नाम देखा होगा, छबिल दास और यशपाल, इस यशपाल के साथ वो मिलकर फरवरी उन्नीस सौ, अ, तीस में, फरवरी उन्नीस सौ तीस में, फरवरी सॉरी, फरवरी 1931 में बैठकर वो चर्चा कर रहे थे कि किस प्रकार के कार्य को आगे करना है, क्रांतिकारी आंदोलन कैसे चलाना है, इन सब चीज़ों पर चर्चा कर रहे थे। उसी दौरान उनका पुलिस से मुठभेड़ हुआ और वहाँ पर वो शहीद हो गए। तो 23 मार्च 1931 को भगत सिंह को फांसी हुई है, फरवरी 1931 को चंद्रशेखर आज़ाद शहीद हो चुके हैं। कभी-कभी क्रम पूछता है तो इसमें आप याद रखें कि पहले फांसी इनको नहीं हुई है, पहले वो शहीद हुए हैं, उसके बाद इनको फांसी हुई है 23 मार्च 1931 को। और फांसी के समय इनका सबसे बड़ा चीज़ ये था कि युवाओं में जो जागृति इनको फैलानी थी, इसलिए ये फांसी पर झूलने के लिए पूरी तरह से तैयार थे, फांसी पर चढ़ने के लिए पूरी तरह से तैयार थे, किसी प्रकार से माफ़ी मांगने के लिए तैयार नहीं थे। आप तो ये सब चीज़ें बहुत जानते हैं, फैक्चुअल चीज़ नहीं है। और जब ये फांसी पर जा रहे थे तो ये गीत गुनगुना रहे थे, उस गीत को मैंने यहाँ लिख दिया है, दिल से निकलेगी न मर कर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबू वतन आएगी। और इस प्रकार से गाते हुए ये लोग फांसी पर शहीद हो गए, फांसी पर झूल गए। तो ये फैक्चुअल चीज़ें हैं जो डेट बाय डेज और आपको प्रमुख नेताओं के रूप में इनको याद रखना है। कभी-कभी इन चीज़ों से प्रश्न ज़्यादा आते हैं। ये जो फांसी 4 लोग की हुई है, ये फांसी अलग-अलग जगह हुई है। राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रोशन लाल और राजेंद्र लोहरी। ये जो आप देख रहे हैं ये आप याद रखिएगा। राम प्रसाद बिस्मिल भी आपको कभी-कभी लगता है लाहौर षड्यंत्र मुकदमा या सांडर्स की हत्या या बम असेंबली वाले बम में, बम कांड में इनका हाथ था, ऐसा नहीं है। इनका हाथ केवल वहाँ पर भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त थे। और जब फांसी सजा हो रही थी तो ये 3 आपको नाम याद रखने हैं भगत सिंह के साथ, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु। और ये अशफाक उल्ला खां, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन लाल और राजेंद्र लोहरी ये काकोरी कांड में गोरखपुर, फैजाबाद, नैनी और गोंडा में फांसी पर चढ़े थे। तो इसमें कंफ्यूजन कभी-कभी होता है, इन दोनों को आप अलग करके अच्छे से धर कर लीजिए, अच्छे से इसको नोट डाउन करके मेमोराइज कर लीजिए और आने वाले समय में फिर हम एक नया टॉपिक लेके आएंगे। इसी उत्साह के साथ तेईस जनवरी ukpsac का आने वाला एडमिट कार्ड उसके संबंध में और आर ओ आर ओ जो पाँच दिसंबर का है, ये अंतिम समय है, एकदम लगे रहिए। मैं प्रयास कर रहा हूँ कि आपको दो वीडियो दूँ लगातार। मेरा प्रयास अगर सफल होता है तो आपको उससे फ़ायदा होगा और ऐसे भी आप अपने सोर्स से, अपने स्रोत से पढ़ने की कोशिश करते रहें और निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। धन्यवाद।